हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, गुड इवनिंग। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल CCC WiFi Study पर। तो आज की इस क्लास में आप सभी के लिए पूरे 50 प्रश्न होंगे और ये पूरा क्लास आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। आज का ये क्लास नंबर 5 है। इससे पहले के 4 क्लास आप सभी को करा चुके हैं। अगर आपने वो सभी क्लास नहीं देखे हैं तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जहां से वो सभी क्लास आप देख सकते हैं। और ये पूरा क्लास आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले आप सभी लोग क्लास को भाई शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे और भी साथी इस क्लास को ज्वाइन कर सकें। और ये ट्रिपल सी का अर्धशतक होगा, यानी कि हाफ पेपर होगा, ठीक है। तो इसे आपको अच्छे से करना है और कोशिश करना है कि आपके जो अंक हैं वो 50 में 50 हों, है ना। आपका जो स्कोर है वो 50 में 50 का होना चाहिए, ऐसा आपका प्रयास होना चाहिए। तो चलिए देखते हैं आप लोग कितने क्वेश्चन इस क्लास में कर पाते हैं। आज का सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। तो सबसे पहला क्वेश्चन क्या पूछा है, निम्न में से कौन सा आईओटी का अंग नहीं है, ठीक है। Which of the following is not a part of IoT? IoT means Internet of Things. बताइए, पीपल, प्रोसेस, कनेक्टिविटी या सिक्योरिटी। इंटरनेट ऑफ थिंग ये पूछा है, ठीक है। कौन सा एक पार्ट नहीं है, तो सही जवाब आप सभी को करना है। कौन सा होगा राइट आंसर? यहां पर आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, सिक्योरिटी। ध्यान रखना है, डी ऑप्शन आपका करेक्ट है। ये इंटरनेट ऑफ थिंग्स यानी कि इंटरनेट आईओटी का एक भाग नहीं है। इंटरनेट ऑफ थिंग्स का आविष्कार किसने किया? Who invented the internet of things? बताएं। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपके सामने है। यहाँ पर अधिकांश क्वेश्चन जो हैं वो आपके future skill and cyber security से लिए गए हैं, ठीक है। अधिकांश क्वेश्चन यहाँ पर आपको future skill and cyber security से मिलेंगे इस पूरे सेशन में। और भी क्वेश्चन है लेकिन future skill and cyber security से हमने ज़्यादा क्वेश्चन इस क्लास में रखे हैं। तो आपको बताना है इंटरनेट ऑफ थिंग्स का आविष्कार किसने किया? Who invented the internet of things? सही जवाब क्या होगा? आप सभी का आंसर यहाँ पर जल्दी से आना चाहिए और करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन पहला, केविन अस्टन। ये हैं इंटरनेट ऑफ थिंग्स के आविष्कारक, ध्यान रखना, ठीक है, रट लेना। ये सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है तो अच्छे से पढ़ना, एक एक क्वेश्चन को ध्यान रखना है आप सभी को। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, पूछा गया है फ्यूचर स्किल पोर्टल की शुरुआत कब हुई, ठीक है। फ्यूचर स्किल पोर्टल की शुरुआत कब हुई, आपको आंसर करना है। सही जवाब यहाँ पर कौन सा होगा? फ्यूचर स्किल पोर्टल की शुरुआत कब हुई? यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन आपका डी, 19 फरवरी 2018 को। फ्यूचर स्किल पोर्टल की शुरुआत कब हुई? 19 फरवरी 2018 को। क्वेश्चन नंबर अगला देखिए, फ्यूचर स्किल पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया, ठीक है। फ्यूचर स्किल पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया? आईटी मिनिस्ट्री या फिर नैसकॉम, विप्रो या आरबीआई? बताइए। क्वेश्चन नंबर 4 का सही जवाब क्या होगा यहाँ पर?
यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा नेस्कॉम के द्वारा, ठीक है। The national association of software and service company, जिसका फुल फॉर्म होता है, इसको ध्यान रखना है, the national association of software and service companies, NASSCOM के द्वारा फ्यूचर स्किल पोर्टल को लॉन्च किया गया, ठीक है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में कौन सा बिग डाटा फ्रेमवर्क गूगल के द्वारा विकसित किया गया? बताइए, which of the following big data framework was developed by Google? Question number five में कौन सा करेक्ट आंसर होगा आपको याद रखना है मैप रिड्यूस। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, मैप रिड्यूस। अगला क्वेश्चन देखिए, सुरक्षित कंप्यूटिंग का मुख्य लक्ष्य क्या है? ठीक है, सुरक्षित कंप्यूटिंग का मुख्य लक्ष्य क्या है? गोपनीयता, व्यवधान, परिवर्तन या ऑल ऑफ these. सुरक्षित कंप्यूटिंग का मुख्य लक्ष्य क्या है? प्राइवेसी, गोपनीयता। ऑप्शन पहला यहाँ पे हो जाएगा आपका राइट आंसर। अगला क्वेश्चन देखिए, डैश टेक्नोलॉजी उपयोगकर्ताओं को ऐसा महसूस कराती है जैसे वास्तव में एक आभासी वातावरण में है। अब कौन सी टेक्नोलॉजी ऐसा महसूस कराती है जैसे कि आप वास्तव में एक आभासी वातावरण में हैं? बताइए। वर्चुअल रियलिटी है ना, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? बी आर हो जाएगा। पहला ऑप्शन ही आपका राइट है, B R, virtual reality. Question अगला देखिए, सिफर टेक्स्ट क्या है? व्हाट इज सिफर टेक्स्ट? ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है क्वेश्चन, तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सिफर टेक्स्ट क्या है? तो ये क्या है? इनक्रिप्टेड टेक्स्ट है। ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका? यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, ध्यान रखना है, ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा आपका, इनक्रिप्टेड टेक्स्ट है आपका सिफर टेक्स्ट। इनक्रिप्टेड टेक्स्ट का मतलब जैसे जिसको हम इनक्रिप्ट कर देते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर एक सिक्योरिटी है एक तरीके से, इनक्रिप्ट मतलब एक सिक्योरिटी है जिसको इनक्रिप्ट कर देते हैं, तो इनक्रिप्टेड टेक्स्ट क्या है? ये सिफर टेक्स्ट कहलाता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जनक किसे कहा जाता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई का जनक किसे कहा जाता है? ठीक है, who is the father of artificial intelligence? यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, जॉन मैकार्थी को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जनक कहा जाता है। आप सभी बच्चों को याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, व्हाट्सएप डाटा को सुरक्षित रखने के लिए किस टेक्नोलॉजी का उपयोग करता है? व्हाट्सएप डाटा को सुरक्षित रखने के लिए कौन सी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करता है? ऑथेंटिकेशन, इंक्रिप्शन, ऑथराइजेशन या नन ऑफ दिस।
ठीक है, आप सभी को आंसर भेजना है भाई, क्वेश्चन नंबर टेन का सही जवाब क्या होगा? तो यहाँ पर हो जाएगा बी, इंक्रिप्शन तकनीक का इस्तेमाल करता है। ठीक है, इंक्रिप्शन, इसको ध्यान रखना है। क्वेश्चन अगला देखिए, निम्न में से कौन एआई के निकटतम आधार है? कौन एआई के निकटतम आधार है? क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपका राइट आंसर बताना है, क्या होगा? तो सही जवाब है option number B, mathematics. Option number B आपका राइट है। अगला क्वेश्चन देखिए, एच टी टी पी एस का अर्थ है कि सर्वर सुरक्षित है। H T T P S means the server is secure, क्या ये सही है, करेक्ट है? ट्रू एंड फॉल्स में आपको बताना है। एच टी टी पी एस का मतलब है कि सर्वर सुरक्षित है, तो बिल्कुल आप इसको ट्रू करेंगे क्योंकि H T T P S for हो जाता है सिक्योर, है ना, सिक्योरिटी के लिए होता है, ये सिक्योर हो जाता है, सर्वर सुरक्षित है तो बिल्कुल ठीक है। पहला ऑप्शन आप कर सकते हैं राइट। किस प्रकार के साइबर अटैक में आपसे आपकी जानकारी मांगी जाती है? किस प्रकार के साइबर अटैक में आपसे ही आपकी जानकारी मांगी जाती है, बताइए। In which type of cyber attack your information is asked from you, आपसे ही आपकी जानकारी मांगी जाती है। यहाँ पर कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन पहला, फिशिंग अटैक में, है ना। फिशिंग अटैक में आपसे जो इंफॉर्मेशन होती है वो मांगी जाती है, तो ऑप्शन पहला करेक्ट है, या आपको फंसाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए, एच टी टी पी एस में एस का मतलब क्या है? अभी अभी बताया, इसकी बात हुई थी एच टी टी पी एस की, है ना, तो एस फॉर हमने अभी बताया था आपको क्या होगा इसमें सही जवाब, एस फॉर हो जाएगा सिक्योर, ऑप्शन पहला ही करेक्ट है आपका, फिर सिक्योर हो जाएगा। ओके, देखिए अगला क्वेश्चन, ट्विटर में ट्वीट की अधिकतम शब्द सीमा क्या है? बताइए, ट्विटर में ट्वीट की अधिकतम शब्द सीमा आपसे पूछिए, तो यहाँ पे कौन सा राइट आंसर होगा? दो सौ अस्सी हो जाएगा फिर आपका ऑप्शन बी करेक्ट। ठीक है, Libreoffice कैल्क में मर्ज सेल कमांड किस मेनू में मिलता है? In which menu is the merge cell command found in LibreOffice Calc? Merge cell command आपको कहाँ पे मिलेगा? Libreoffice कैल्क में। कैल्क एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है, बार बार आपको रिपीट कर देते हैं, इस चीज़ को बताते रहते हैं, तो आपको याद रखना है। और ये मिलेगा आपको फॉर्मेट मेनू में, तो ऑप्शन यहाँ पे हो जाएगा आपका वी करेक्ट, फॉर्मेट मेनू। ठीक है, चलिए क्वेश्चन अगला देखिए, राइटर में हेडिंग सेकंड लगाने के लिए कंट्रोल टू प्रेस किया जाता है। ठीक है, अगर आप हेडिंग टू अप्लाई करना चाहते हैं तो कंट्रोल टू प्रेस कर सकते हैं, क्या ये सही है? ट्रू है कि फॉल्स आपको बताना है। राइटर में हेडिंग टू लगाने के लिए कंट्रोल टू आप प्रेस कर सकते हैं, तो बिल्कुल करेक्ट है, आप कंट्रोल टू से हेडिंग टू लगा सकते हैं, कंट्रोल वन से हेडिंग वन लगा सकते हैं, कंट्रोल थ्री से हेडिंग थ्री लगा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, मोजिला फायरफॉक्स क्या है?
मोजिला फायरफॉक्स क्या है, आपको आंसर करना है। तो यहाँ पर बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। मोजिला फायरफॉक्स एक Web Browser है, है ना, ऑप्शन यहाँ पे बी हो जाएगा, एक Web Browser है। क्वेश्चन अगला देखिए, ATM pin, mobile banking pin आदि बदलते रहने चाहिए, है ना। आपको अपने जो एटीएम पिन है या मोबाइल बैंकिंग पिन है इसको चेंज करते रहना चाहिए। क्या होगा इसका सही आंसर, ट्रू होगा या फॉल्स होगा? तो बिल्कुल हमें बदलता रहना चाहिए, यानी कि ऑप्शन पहला करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा है, सी टू सी का पूरा नाम क्या है, फुल फॉर्म क्या है। सी टू सी का फुल फॉर्म आपको आंसर करना है। तो यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर होगा, यहाँ पर हो जाएगा option B, customer to customer होता है सी टू सी का पूरा नाम, है ना, ये ध्यान रखना है। राइटर में बाय डिफॉल्ट जूम 100% होता है। बाय डिफॉल्ट जूम राइटर में कितना होता है, 100% होता है। क्या ये सही है? तो बाय डिफॉल्ट जूम की बात करें तो बिल्कुल सही है, 100% ही होता है। बट अगर मैक्सिमम जूम की बात करें यहाँ पर, ठीक है, मैक्सिमम जूम अगर बात करें राइटर में तो कितना हो जाएगा, 600% हो जाएगा। और मिनिमम जूम की बात करें तो कितना हो जाएगा, 20% हो जाएगा। इसको भी ध्यान रखना है, मैक्सिमम कितना होता है और मिनिमम सबसे ज़्यादा कितना कर सकते हैं और सबसे कम कितना कर सकते हैं। और बाय डिफॉल्ट हमारा 100% होता है, बिल्कुल ठीक है। आधार कार्ड में कितने डिजिट होते हैं, how many digit in Aadhaar card, बताइए आधार कार्ड में कुल कितने डिजिट होते हैं। तो आधार कार्ड में आपने देखा होगा कुल अंक कितने होते हैं, 12 होते हैं। ऑप्शन यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी करेक्ट हो जाएगा, 12 अंक होते हैं। एटीएम के पहले 6 डिजिट से बैंक की पहचान होती है। जो एटीएम कार्ड के पहले 6 डिजिट होते हैं उससे बैंक की पहचान होती है। ट्रू है कि फॉल्स? एटीएम कार्ड में जो पहले 6 डिजिट होते हैं उससे बैंक की पहचान होती है, तो बिल्कुल सही है, पहला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, यूएसएसडी का फुल फॉर्म होता है, क्या होता है, what is the full form of USSD, है ना, यूएसएसडी का फुल फॉर्म आपको बताना है। तो यहाँ पर कौन सा करेक्ट आंसर होगा, अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा होता है, अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा हो जा हो जाएगा। यहाँ पर क्या होगा, सर्विस होगा और फिर डाटा होगा, सर्विस डाटा ऐसे, ठीक है। अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा होता है, इसको ध्यान रखना है। ये ऑप्शन में यहाँ पे सर्विस लिखना भूल गए शायद, तो पहला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है। फिलहाल आपको याद रखना है इसका फुल फॉर्म क्या होता है, अनस्ट्रक्चर्ड सप्लीमेंट्री सर्विस डाटा होता है, ये आपको याद रखना है। बेसिक का फुल फॉर्म क्या होता है बताएं, बेसिक का फुल फॉर्म क्या होता है? बेसिक का फुल फॉर्म क्या होता है, beginners all purpose symbolic instruction code. Option यहाँ पे फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, नाबार्ड की स्थापना किसने की? नाबार्ड की स्थापना किसके द्वारा की गई या फिर किसने की?
तो सही जवाब आपका क्या होगा? बी शिवारमन कमेटी द्वारा। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट है। एमएमआईडी का फुल फॉर्म क्या है? एमएमआईडी का फुल फॉर्म आपको बताना है, बताइए एमएमआईडी का फुल फॉर्म क्या है? एमएमआईडी का फुल फॉर्म होता है mobile money identifier. Mobile money identifier हो जाएगा हमारा ऑप्शन यहाँ पर पहला करेक्ट। आईसी का आविष्कार किसने किया? आईसी का आविष्कार किसने किया? आईसी का आविष्कार किया है जैक केल्वी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट है। Libreoffice विंडो बंद करने के लिए शॉर्टकट की क्या होती है? Libreoffice की विंडो बंद करने की शॉर्टकट की क्या होती है? ठीक है, तो Libreoffice की ही अगर विंडो आप बंद करना चाहते हैं तो कंट्रोल के साथ में आपको फिर क्यू प्रेस करना होगा। कंट्रोल क्यू से आप बंद कर सकते हैं। केवल राइटर या फिर केवल कैल्क या केवल इंप्रेस की पूछें तो आप फिर उसके लिए कंट्रोल डब्ल्यू प्रेस कर सकते हैं। वेबसाइट डैश का कलेक्शन है, वेबसाइट किसका कलेक्शन है? तो यहाँ पर हो जाएगा डी ऑप्शन, वेब पेजेस का कलेक्शन होती है आपकी वेबसाइट। यूपीआई में आई क्या है? यूपीआई के अंदर जो आई होता है ना, इस आई का मतलब क्या है आपको समझाना है। यूपीआई में आई क्या है। और जिन बच्चों ने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया है तो भाई सबसे पहले आप लोग क्लास को लाइक कर दो, शेयर कर दो जल्दी से। और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन भी ऑन कर लो ताकि नोटिफिकेशन भी आपको मिलता रहे। यूपीआई में आई का मतलब क्या है? इंटरफेस है, तो यहाँ पर हो जाएगा सी, इंटरफेस। फेसबुक पर अधिकतम कितने फ्रेंड्स बना सकते हैं? ठीक है, आप फेसबुक पर अधिकतम कितने फ्रेंड्स बना सकते हैं मैक्सिमम? क्या होगा सही जवाब? तो यहाँ पर हो जाएगा सी, 5000 आप फ्रेंड्स बना सकते हैं। अगला क्वेश्चन, इंस्टाग्राम पर अधिकतम कितने समय की वीडियो अपलोड कर सकते हैं? इंस्टाग्राम पर कितने समय की वीडियो अपलोड कर सकते हैं? कौन सा करेक्ट आंसर यहाँ पे है? ऑप्शन सी हो जाएगा फिर 60 सेकेंड। ठीक है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन अगला देखिए, एम कॉमर्स की शुरुआत की थी, एम कॉमर्स की शुरुआत किसने की थी? 34 में कौन सा करेक्ट आंसर होगा? केविन डफी। ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी है आपका, एम कॉमर्स की शुरुआत की थी केविन डफी ने। ट्विस्टेड पेयर नेटवर्क केबल कौन सा आरजे कनेक्टर प्रयोग करती है, बताएं। 35 में आपका कौन सा करेक्ट आंसर है? ट्विस्टेड पेयर नेटवर्क केबल कौन सा आरजे कनेक्टर उपयोग करती है? तो यहाँ पर हो जाएगा option number D, RJ 45। MAC address होता है कितने बिट का होता है आपसे पूछा है। मैक एड्रेस का फुल फॉर्म क्या होता है? मीडिया एक्सेस कंट्रोल होता है। और इसका ये कितने बिट का होता है तो याद रखना है 48 बिट का होता है, 48 बिट का होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, थ्री डी का क्या मतलब होता है, है ना। थ्री डी का मतलब आपको आंसर करना है, तो यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, थ्री डी का मतलब क्या होता है?
तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? थ्री डायमेंशंस, ऑप्शन नंबर यहाँ पर हो जाएगा बी करेक्ट। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? चलो ये क्वेश्चन दोबारा से रिपीट हो गया, शायद अभी आया था आपके सामने। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई का जनक किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर हो जाएगा जॉन मैकार्थी, ऑप्शन नंबर पहला। अगला क्वेश्चन देखिए, वेब डिजाइनिंग में प्रयुक्त होने वाली सबसे आम भाषा कौन सी है, है ना? Which is the most common language used in web designing. सबसे आम भाषा, मोस्ट कॉमन लैंग्वेज के बारे में पूछा गया आपसे। सी होगा, सी प्लस प्लस होगा, पीएचपी होगा या एचटीएमएल होगा। तो सबसे आम भाषा यानी कि मोस्ट कॉमन लैंग्वेज कौन सी है? एचटीएमएल है, इसको ध्यान रखना है, एचटीएमएल। अगला क्वेश्चन देखिए, लैन, मैन, बैन ये सभी नेटवर्क के प्रकार हैं, ट्रू है कि फॉल्स? लैन, मैन, बैन इस सभी नेटवर्क के प्रकार हैं, ट्रू है कि फॉल्स? तो यहाँ पर हो जाएगा true. LAN local area network, MAN metropolitan area network और बैन वाइड एरिया नेटवर्क। अगला क्वेश्चन देखिए, पूछा क्या गया है आपसे, आईएमईआई का फुल फॉर्म क्या होता है? आईएमईआई का फुल फॉर्म क्या होता है? यहाँ पर कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा 41 का? इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी, ठीक है, इंटरनेशनल मोबाइल इक्विपमेंट आइडेंटिटी हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, आईएमईआई कितने डिजिट का होता है? ये दोनों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, आपको आने चाहिए। आईएमईआई कितने डिजिट का होता है और इसका फुल फॉर्म क्या होता है, दोनों चीज़ें आपको आनी चाहिए। तो आईएमईआई होता है 15 डिजिट का, यानी कि ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट है आपका, 15 अंक का होता है। गूगल क्रोम, मोजिला फायरफॉक्स और नेटस्केप नेविगेटर क्या है बताएं, इसमें से कौन सा करेक्ट आपका आंसर होगा 43 का? गूगल क्रोम, मोजिला फायरफॉक्स और नेटस्केप नेविगेटर ये सब क्या हैं? ये सब हैं web browser, option number C यहाँ पे वेब ब्राउजर है। अगला क्वेश्चन है, लिंक्डइन व्यावसायिक और रोजगार की साइट है। लिंक्डइन व्यावसायिक और रोजगार की साइट है, क्या इसको आप सही करेंगे या फिर फॉल्स करेंगे? एक क्वेश्चन पिछले एग्जाम में आया था कि लिंक्डइन आप कौन सा प्लेटफॉर्म आपको नौकरी दे सकता है या कहाँ पर आप नौकरी खोज सकते हैं, तो सही जवाब था लिंक्डइन, यानी कि यहाँ पर आप जॉब सर्च कर सकते हैं, है ना। तो ये व्यावसायिक और रोजगार की साइट है, आप ये कह सकते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर आपका पहला करेक्ट हो जाएगा। और कई प्रकार से क्वेश्चन जो है पूछ लेते हैं घुमा फिरा के, तो आपको समझ आना है कि ये रोजगार की साइट है, यानी कि आप यहाँ पर सर्च कर सकते हैं, कोई भी जॉब ढूंढ सकते हैं। ओएस कौन सा सॉफ्टवेयर है? ओएस एप्लीकेशन है, सिस्टम है, यूटिलिटी है, नन ऑफ these है, बताएं कौन सा करेक्ट आंसर है यहाँ पे 45 का। ओएस यानी कि ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा सॉफ्टवेयर है? एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, ऑप्शन बी आपका राइट है। यूपीआई पिन में अधिकतम कितने डिजिट होते हैं बताएं? यूपीआई पिन में अधिकतम कितने डिजिट होते हैं? ये यहाँ पे कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? सिक्स हो जाएगा। यूपीआई पिन में अधिकतम डिजिट कितने होते हैं? सिक्स होते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा आईएम का एक एग्जाम्पल है? आईएम का मतलब समझते हैं आप, है ना, इंस्टेंट मैसेजिंग। तो कौन सा एक इंस्टेंट मैसेजिंग का एग्जाम्पल है? Facebook, Instagram, Telegram, none of these. तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? टेलीग्राम हो जाएगा, है ना। टेलीग्राम क्या एक इंस्टेंट मैसेजिंग का एग्जाम्पल है। टेलीग्राम हो गया, फेसबुक मैसेंजर हो गया आपका, है ना, व्हाट्सअप हो गया आपका, ये सभी क्या है? इंस्टेंट मैसेजिंग के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, what is the use of R M D I R? R M D I R का प्रयोग होता है make a directory, remove empty directory, copy या नन ऑफ these. इसमें से कौन सा राइट आंसर है? चलिए क्वेश्चन नंबर 48 आपके सामने है और आपको आंसर करना है कौन सा यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। तो ऑप्शन बी है आप लोगों का, रिमूव एम्प्टी डायरेक्टरी, ध्यान रखना है। और एक क्वेश्चन पिछले एग्जाम में काफी आया था, आर एम डी आई आर, इसको याद रखना है। How to start slide show in Impress. Impress में आप स्लाइड शो कैसे स्टार्ट कर सकते हैं? कंट्रोल एफ सिक्स से, शिफ्ट एफ फाइव से, सॉरी शिफ्ट फाइव से या एफ फाइव से या ऑल ऑफ these. तो इम्प्रेस में आप कैसे स्लाइड शो स्टार्ट कर सकते हैं? करेक्ट आंसर क्या होगा? एफ फाइव से। आपको बस एफ फाइव प्रेस करना है, आपका स्लाइड शो स्टार्ट हो जाएगा। और अगर करंट की बात करें तो करंट में क्या होगा? शिफ्ट के साथ एफ फाइव होगा, फिर शिफ्ट प्रेस करना होगा और फिर साथ में एफ फाइव प्रेस करना होगा, तो करंट स्लाइड आपकी चालू हो जाएगी, है ना। How many digit in UPI pin, आपको आंसर करना है यूपीआई पिन में कितने डिजिट होते हैं, कितने डिजिट होते हैं यूपीआई पिन में, बताइए। यूपीआई पिन में कितने डिजिट होते हैं? तो यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन पहला चार से छः, ठीक है। कितने होते हैं? चार से छः डिजिट होते हैं। और एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन आपके लिए है 51, जो आपको आंसर करना है, how to go to on next cell. Next cell में जाने की शॉर्टकट की आप लोग बता दीजिए, है ना। आप वो यहाँ पर हैं, जैसे कि आपके पास ये बहुत सारे सेल हैं, अब इस सेल में हैं आप, यहाँ पर हैं, है ना। आपको ए सेल से बी सेल में यहाँ पर जाना है और यहाँ पर आप हैं, तो नेक्स्ट सेल में आप कैसे जा सकते हैं? शिफ्ट दबा देंगे तो चले जाएंगे, टैब दबा देंगे तब चले जाएंगे, कंट्रोल दबा देंगे तब चले जाएंगे, या इंटर दबा देंगे तब चले जाएंगे, बताएं। तो नेक्स्ट सेल में अगर आप जाना चाहते हैं तो आपको टैब प्रेस करना होगा। क्या करना होगा? टैब को आप प्रेस करेंगे तो नेक्स्ट सेल यहाँ पे आ जाएंगे, टैब फिर दबाएंगे तो यहाँ पे आ जाएंगे, है ना। तो यहाँ पर हमारा सही जवाब क्या होगा? टैब आपको प्रेस करना है, ठीक है, ध्यान रखना है। तो आज की क्लास यहीं तक थी। उम्मीद करता हूँ ये सभी क्वेश्चन आपको अच्छे लगे होंगे और ये सभी क्वेश्चन आपको बता दें आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको अगर आप लोग लेट जुड़े हैं तो पूरा क्लास अच्छे से करना है, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। और इसका पीडीएफ भी हम आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएगा, तो इसका लिंक हम अपने टेलीग्राम पर शेयर कर देंगे या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक मिल जाएगा, जहां से भी आप क्लिक करके इसका पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है।
और अगर आपको क्लास पसंद आया हो तो उसको लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूला करें। और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सभी सब्सक्राइब करें और ऐसे ही मेहनत से आप लोग पढ़ते रहें, ठीक है। मेहनत से पढ़ते रहेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से आपकी एक अच्छी ग्रेड आने वाली है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, thank you, good night to all.